अरे अंकल जी संबालिये संबालिये अरे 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 आज हम लोग हरी द्वार में हैं और आप मिलेंगे यहां के प्रसीद स्ट्रीट फूट के वैपारी ढोकला बाबा से इसके नाम पेपी पीछे यह बहुत ही रस्प्रत कहानी है यह यूवक पाँच साल पहले हरी द्वार में सादू बनने आया था लेकिन जब उसने एक आज साल तक सादू बन के ट्राय किया तो उसको मालूम बढ़ा कि यह काम अपने लिए नहीं है तो उसने सैकन में एक साइकल खरे दी और उस पे घर पे ढोगड़ा बना के बेचना शुरू कर दिया यह यूवक एक तीस रूपिया में बेचता है दिन की करीबन ये एकदम इजिली सौ प्लेट बेच देता है तो उसको तीन हजार रूपिया मिलते है और आपको मालूमी होगा कि यहाँ पे इंडिया में फूड बिजनेस में 50% क्या प्रॉफिट है तो रोज का ये वूवक पंद्रा सुरू रूपियों आराम से कमाता है यह यूवक सामको 6 बज़े अपना बिजनेस स्टार्ट करता है और 8 बज़े खतम हो जाता है और इसकी ये पूरी दुकान साइकल पे ये है देखिए आप वहाँ पे आगे प्लेट है गंदी सी और पीछी अच्छी सी नई प्लेट है उसमें ही ये ढोकला बना के दे देता है उसकी साइकल गंगा गाट पे आप जैसे ही बाहर निकलोगे तो मार्केट के और के जाने के रस्ते पर वहीं पे खड़ी होती है मैं आपको ये रखमांड करता हूँ कि अगर हरिद्वार जाय तो ये जरूर ट्राय कीजेगा मैं हरिद्वार में करीबन एक हपता रुका और मैंने हर रोज इसकी ढोकला का ट्राय किया मेरी तबियत भी नहीं बिगडी अगर आपके देखे ते इसका बिजनिस मॉडल एकदम सरल है वो गर पे ढोकला बना के आके मार्केट में खड़ा हो जाता है और साइकल पे 6-8 में बीच में दो घंटे में धंदा करके गर पे चला जाता है और हरिद्वार में बहुत सारी बड़ी होटले हैं लेकिन आपको जानकर यह आश्चर्य होगा कि होटलों का खाना होटलों में नहीं बनता है जगक के अबाव से तो यह छोटी छोटी गलियों में ही खाना बनता है तो ऐसा खाना खाई है कि जो आपके स्वास्त के लिए अच्छा हो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरी चैनल पे हरिद्वार के काफी और भी वीडियो लगे है हरिद्वार का आश्रम का वीडियो आप जरूर देखिएगा और आप को यह वीडियो पसंद आये तो सब्सक्राइब कीजिएगा